हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में हिस्ट्री और Bharat सेकंड का चैप्टर फाइव क्लास सेवेंथ जिसका नाम है education literature and art in ancient India को कवर करेंगे। तो इस चैप्टर में हम जो है तीन टॉपिक्स को कवर करेंगे। सबसे पहला है Education के बारे में पढ़ेंगे, Ancient India में Education, फिर हम Literature साहित्य के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम पढ़ेंगे कला के बारे में, art in ancient India. सो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे Education in Ancient India में Education के बारे में। तो वेदास सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट है वर्ल्ड के अंदर। Education जो वेदास के ऊपर बेस्ड होती है उसको वैदिक Education बोलते हैं। मतलब जो Education वेदास से दी जाती है बच्चों को उसको वैदिक Education बोलते हैं। एंशिएंट गुरुकुल सिस्टम जो Education था, मतलब जो गुरुकुल Education सिस्टम था एंशिएंट टाइम्स में, Education जो प्यूपल्स को, जो वहाँ पर वहाँ के शिष्य होते हैं उनको Education कैसे मिलती है, वेदास की हेल्प से, उपनिषद, उप-, वेदास की हेल्प से, उपनिषद की हेल्प से, निरुक्ताज एंड वेदांग्स, इन सभी की हेल्प से वहाँ पर शिष्य को जो है शिक्षा प्राप्त होती है, शिक्षा उनको दी जाती है। इस सिस्टम में पीपल को Education प्राप्त करनी होती है उनके गुरु के घर पर रहकर ही। बाद में गुरुकुल्स को बनवाया जाता है और स्टूडेंट्स फिर वहाँ पर फॉरेस्ट में अपने गुरु के आश्रम में ही रहते हैं, वहीं पर वो रहते हैं, वहीं पर उनको शिक्षा प्राप्त होती है। सो, पहले वहाँ पर गुरुकुल नहीं फॉर्म हुए थे, गुरुकुल नहीं बनवाए गए थे। सबसे पहले वो अपने गुरु के घर पर ही जाकर वहीं शिक्षा प्राप्त करते हैं, वहीं पर रहकर बाद में गुरुकुल्स बनवाए गए थे। देन आफ्टर दी, अब तीन दिन के एग्जाम्स वहाँ पर होते हैं, तो उपनयन संस्कार जो एक डिसिपल का, एक शिष्य का, वो परफॉर्म होता है। तीन ही दिन Education, आफ्टर द तीन दिन Education के बाद होता है उपनयन संस्कार। जितने भी वहाँ पर शिष्य होते हैं उन सभी को इक्वल Education मिलती है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता। अब देखो एंशिएंट, अ, Education मॉडल देखते हैं। अब जो डिसिपल, अ, डिसिप्लिन था वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट था। Pronunciation of text was given. अब देखो प्रोनाउंसिएशन पर बहुत ज़्यादा वो फोकस डालते हैं, बहुत ज़्यादा जोर डालते हैं प्रोनाउंसिएशन पर। जो वैदिक मंत्र होते हैं उनको अच्छी प्योर प्रोनाउंसिएशन के साथ वो जपते हैं। और self study and discourses, discourses मतलब प्रवचन, सेल्फ स्टडी जो खुद हम, अ, स्वयं अध्याय जो हम स्वयं पढ़ते हैं, सो वो बहुत ही ज़्यादा बे-, वो बेसिक पार्ट है वैदिक Education के। Education क्या करती है, एक स्टूडेंट को इंटरनली अंदर से और एक्सटर्नली बाहर से उसको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ, स्ट्रांग बनाती है Education स्टूडेंट को। जो ऑब्जेक्टिव होता है Education का वो क्या होता है, जो स्टूडेंट के माइंड के अंदर जो चंचलता चल रही है, फिकलनेस जो है उसको कंट्रोल करना, उनके मूड को प्योरीफाई करना, रिलेशन के लिए उनके मन में लव होना, भलाई होना, रिस्पेक्ट करना अपने पेरेंट्स एंड टीचर्स को। और जो एंशिएंट Education, अ, सिस्टम है ये क्या करता है, न्यूटर्ड करता है, मतलब पोषण, अ, एक, अ, अ, शिष्य को किस चीज़ से भरता है, वो उसके अंदर त्याग ना, मतलब त्याग जैसी चीज़ों को वो उनके अंदर, अ, त्यागना जो है उन वो जो गुण है वो उनके अंदर भरे जाते हैं एंशिएंट education सिस्टम की हेल्प से। तो रिनोवेशन ओरिएंटेड कल्चर मतलब किसी चीज़ को हम त्याग देते हैं ना, सो वो त्यागना भी इसी में सिखाया जाता है। अब हम गुरुकुल पढ़ते हैं, गुरुकुल होता है, अभी पढ़ा हमने, एक स्कूल, एक आश्रम जहाँ पर जो शिष्य होते हैं उनको education मिलती है अपने गुरु की फैमिली के साथ वहीं पर जंगलों में रहकर। अब उपनयन संस्कार होता है, तीन दिन एग्जाम्स के बाद ये जो राइट है इसको परफॉर्म किया जाता है education को रिसीव करने से पहले। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे education, यज्ञ, स्टडी, चैरिटी, ये तो है तीनों के तीनों। सेल्वेशन होता है मुक्ति। सो मुक्ति के कौन कौन सी चीज़ें मुक्ति का मतलब सीधा द्वार की तरफ लेके जाती है, तो यज्ञ, स्टडी करना और दान, ये तीनों ही चीज़ जो है मेन रास्ते हैं किस चीज़ के मुक्ति की तरफ ले जाने के लिए। जो सिस्टम है लाइफ का वो डिवाइड किया गया है, किसके बेसिस पर किया गया है, वो ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, गृहस्थ आश्रम, वनप्रस्थ एंड संन्यास। वैदिक education में जो रास्ता होता है एस्टोरिक सब्जेक्ट, एस्टोरिक सब्जेक्ट्स मतलब कि जो गुप्त सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि संसार और संसार के प्रे क्या है, और जो इस लाइफ की प्रॉब्लम्स क्या है, सोल की नॉलेज के बारे में, गॉड के बारे में, ट्रैवल के बारे में, करैक्टर बिल्डिंग के बारे में, respect for feeling of others, दूसरों के लिए रिस्पेक्ट करना उनकी फीलिंग का, ये सारी की सारी चीज़ें जो है डिस्कवर की गई है वैदिक education में। एजुके अब देखो एक स्टूडेंट की पर्सनैलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर डाला गया है ताकि उनकी फुल राउंड डेवलपमेंट हो सके वैदिक education में, एक ब्रॉड आउटलुक और इनके ऊपर एक पॉजिटिव पहलू बन सके। स्टूडेंट्स जो है वो education उनके गुरु की प्रेजेंस में ही वो education उनको प्राप्त होती है और ये वहाँ उस टाइम पर एक ट्रेंड था वोकेशनल education का। वोकेशनल education होता है व्यवसायिक शिक्षा, जहाँ पर छात्रों को उनके व्यवसाय, जो वो क्या काम करना चाहते हैं उनको चुनने के लिए, अपने व्यवसाय को चुनने के लिए और व्यवसाय संबंधित जो उनके अंदर योग्यताएँ हैं उनको प्राप्त करते हैं वो। सो ये भी एक उस टाइम पर वोकेशनल education का भी ट्रेंड था। अब हम करेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे, एंशिएंट टीचिंग मेथड की करेक्टरिस्टिक्स क्या थी। एंशिएंट टाइम्स में आचार्य का एक स्पेशल प्लेस होता है अभ्यास के प्रोसेस में। आचार्य जो है, आचार्य को देवता का टाइटल मिल चुका था। देर वॉज ए पर्सनल, अब देखो एक टीचर और शिष्य के बीच में एक पर्सनल रिलेशनशिप होता है। जो शिष्य होता है वो गुरु के क्लैन, गुरु के क्लैन मतलब उनकी फैमिली के मेंबर की तरह ही वो उनके साथ रहता है। टीचिंग उस टाइम पर ओरल होती है, मुख से होती थी। और जो हेल्प बुक्स की कभी-कभी कभार कभार हेल्प ली जाती है, डेली मतलब डेली डेली हेल्प नहीं लेते हैं बुक्स की, कभी कभार जब भी कुछ प्रॉब्लम होती है, कुछ देखना पड़ता है तो तब उनकी बुक्स की हेल्प ली जाती है। अब वेदांत जो होती है स्टडी की, उनके शिष्य को उनको स्टडी करवाया जाता है और उनको सिखाते हैं अलग अलग फॉर्म्स में। प्रैक्टिस होती है जो टीचिंग की, स्पेशल अटेंशन, सबसे ज़्यादा स्पेशल अटेंशन जो है प्रोनाउंसिएशन को दी जाती है। हॉलीडेज़ को भी फिक्स किया गया है कि छुट्टी कब होगी, तो वो प्रतिपाड़ा, अष्टमी, चतुर्दशी, पूर्णिमा, अमावस्या के दिन ही जो है छुट्टियाँ होगी। और कभी कभार छुट्टियाँ भी हो जाती है जब कोई एक्सीडेंटल इवेंट्स होते हैं, जैसे कि कोई डिस्टर्बेंस कॉज कर रहा है, अटैक्स होती है, डकैत होती है, एक्सीडेंट होता है या फिर नेचुरल प्राकृतिक कोई आपदाएँ आ जाती है, तो उस दिन उस टाइम पर भी जो है छुट्टियाँ मिल जाती है। अब इसके बाद देखो, Studying the Vedas mean not only memorizing mantras. अब देखो वेदास को स्टडी करने का मतलब ये नहीं है कि जितने भी मंत्र होते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ याद करना, नहीं, उन मंत्रों को याद ही नहीं करना, लेकिन उनको अंडरस्टैंड भी करना उनके मीनिंग्स के बारे में कि इस मंत्र का क्या मतलब है। अब याद याद नहीं करना इसको, उसको समझना भी है उसके अंदर क्या है, वो उसका मीनिंग क्या है। डिसिप्लिन वो strict emotions and desires were restrained. अब देखो जो डिसिप्लिन था उसके अंदर स्ट्रिक्ट इमोशंस एंड डिज़ायर्स, ये सारी की सारी चीज़ें जो थी एबसेंट थी, रिस्ट्रेंट थी। डिज़ायर्स के बारे में उनको कुछ नहीं बताया जाता था, डिज़ायर्स कि हमें क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, ये वहाँ पर एबसेंट थी। इमोशंस एंड स्ट्रिक्टनेस भी इतनी नहीं थी। अब there was no fee for the study, study के लिए वहाँ पर कोई फीस नहीं थी, ना ही उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था किसी के साथ। स्पेशल एफर्ट्स जो थे वो were to made to protect and Vedic culture को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको एनहेंस करने के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल एफर्ट्स जो है किए गए थे फॉर द. अब देखो स्टूडेंट के अपलिफ्टमेंट के लिए, अपलिफ्टमेंट मतलब उनका uh, उनकी उन्नति के लिए, जो स्टूडेंट की उन्नति के लिए क्या किया जाता था, एक स्पिरिचुअल एनवायरनमेंट बनवाया जाता था ताकि उनकी उन्नति हो सके स्टूडेंट की, and such as by performing, और यज्ञ वगैरह को भी परफॉर्म करते हैं। और ज़्यादा जो फोकस है वो उनकी माइंड के ऊपर डालते हैं, माइंड को प्योरीफाई करने के लिए वर्ड्स को, डीड मतलब उनके कार्य को, एक स्टूडेंट के कार्य, उनके वर्ड, माइंड को प्योरीफाई करने के लिए ज़्यादा फोकस डाला जाता है। और after the completion of education की कंप्लीशन के बाद संवर्तन सेरेमनी परफॉर्म होती है। देखो Education प्राप्त करने से पहले उपनयन संस्कार उनको परफॉर्म करना पड़ता है, Education समाप्त होने के बाद उनको संवर्तन सेरेमनी जो है उनको परफॉर्म करनी पड़ती है। अब वुमेन्स के बारे में पढ़ेंगे, women's education in ancient times. ये क्लियर है from the study of Vedas की स्टडी से कि वहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सिस्टम था वुमेन की Education के लिए वैदिक पीरियड में। वहाँ पर एक उपनयन संस्कार भी वुमेन्स के लिए होता था और उनके she also received higher education उनको भी मिलती थी। अब वुमेन को ऋग्वेदा में ब्रह्मा का जो है दर्जा दिया गया है। नॉलेज को अटेन करने के बाद उनको जो है टीचिंग पोइट्री भी सिखाते हैं, वेपनरी, वेपन्स के बारे में भी नॉलेज देते हैं, fine arts, music, dance, acting जो है सारी की सारी जो इनको स्टडी नॉलेज ज्ञान प्राप्त करने के बाद इनको poetry, weaponry, fine arts, music, dance, acting etcetera जो है वुमेन्स को सिखाते हैं। एक वुमेन, अब जो एक वुमेन जो कि डांस करते करते वो गाना भी गाती है और डांस भी करती है, उसको विशारद बोलते हैं। वो फेमस होती है अपने डांस के साथ साथ सिंगिंग करने में भी। In the Upanishad there is a lot of description of ideal women. अब देखो उपनिषद के अंदर जो है बहुत सारी जो वुमेन्स है उनकी डिस्क्रिप्शन दिया गया है, जैसे कि मैत्री जो कि वाइफ थी सागा याज्ञवल्क्य की, भारती जो कि वाइफ थी मंडन मिश्रा की, गर्गी एटसेट्रा, इन सब के बारे में भी दिखाया बताया गया है। But after the Vedic period, Vedic period के बाद जो वुमेन की Education है वो गिरती चली गई, डिक्लाइन उनके अंदर फॉल होता गया। मिलिट्री Education देखो, अब it is ये मेंशन किया गया है अथर्ववेद में। अब चार टाइप के वेद होते हैं, तो जो अथर्ववेद है उसके अंदर मेंशन किया गया है कि ये मैंडेटरी होता है हर एक पर्सन के लिए मिलिट्री Education, अपनी कंट्री को डिफेंड करने के लिए उनको मिलिट्री Education प्राप्त करनी पड़ती है, ये मैंडेटरी होता है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे मेन सेंटर क्या थे Education के, कि कौन-कौन सी सेंटर ऐसे थे जहाँ पर Education प्राप्त होती थी। सबसे पहले हम पढ़ेंगे नालंदा यूनिवर्सिटी। अब ये लोकेटेड थी राजगृहा डिस्ट्रिक्ट ऑफ पटना के राजगृहा डिस्ट्रिक्ट में। ये यूनिवर्सिटी फाउंड की गई थी कुमार गुप्त के के द्वारा, और ह्यूंग सेंग जो कि चाइना से आए थे उन्होंने भी यहाँ पर दो साल स्टडी की थी। Ten thousand students and fifteen ten teachers यहाँ पर वर्क करते थे। ये एक रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी थी। स्टूडेंट्स, ये, ये नहीं है कि स्टूडेंट सिर्फ इंडिया इंडिया से ही स्टूडेंट्स यहाँ पर आते थे, नहीं, चाइना, भूटान, नेपाल, जापान, श्रीलंका, तिब्बत एटसेट्रा अलग अलग जगह से, अलग अलग कंट्री से भी यहाँ पर जो है स्टडी Education रिसीव करने के लिए आते थे। Language, grammar, political science, theology, science, mathematics, philosophy etcetera जो है सारी की सारी जो है नालंदा यूनिवर्सिटी में टॉट होती थी, सिखाते थे, पढ़ाते थे। And Harsh also paid special attention to the learning centre, और हर्षवर्धन ने भी बहुत ज़्यादा स्पेशल अटेंशन दी थी नालंदा यूनिवर्सिटी में लर्निंग के ऊपर। अब इसके बाद हम करेंगे Takshashila university. Takshashila university oldest university है इंडिया के अंदर। ये लोकेटेड है जोलिया पिपला विलेजेस जो कि रावलपिंडी जो कि प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है। ये जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है इस प्लेस का, ये फाउंड किया गया है बहुत सारी एंशिएंट टेक्स्ट में, जैसे कि महाभारत, रामायण एटसेट्रा में तक्षशिला यूनिवर्सिटी का जो प्लेस है उसके बारे में डिस्क्रिप डिस्क्राइब किया गया, डिस्क्रिप्शन दिया गया है। But it got a place as a centre of education before the seven, लेकिन इसको सेवेंथ सेंचुरी से पहले ही इसको प्लेस दिया गया था सेंटर ऑफ Education का। इट अट्रैक्टेड स्टूडेंट्स, इन्होंने बहुत दूर दूर के स्टूडेंट्स को भी अट्रैक्ट किया, जैसे कि राजगृहा, बनारस, उज्जैन एटसेट्रा। बाद में ये जो यूनिवर्सिटी है ये ख़त्म होती चली गई जब यहाँ पर शाक्स एंड हुनाज ने अपना आक्रमण इस यूनिवर्सिटी पर किया तो इसका जो है डिक्लाइन होती गई, ख़त्म होती गई and but it's remain show that it was लेकिन जो इसकी बची हुई चीज़ें बची हुई है, आज भी यही दिखाती है कि ये जो यूनिवर्सिटी थी, ये एक बहुत ही हाई क्लास यूनिवर्सिटी थी और ये एक सेंटर थी कल्चर का। हाई क्लास यूनिवर्सिटी थी और कल्चर का सेंटर थी। बहुत सारी बुक्स रिलीजियस लिटरेचर पर इकोनॉमिक्स पॉलिटिकल साइंस जो है यहाँ पर लिखी गई है। डॉक्टर जिसका नाम है जीवक, उन्होंने जिन्होंने महात्मा बुद्ध को ट्रीट किया था, उन्होंने भी अपनी सात साल Education इसी यूनिवर्सिटी से प्राप्त की है। यहाँ पर Education जो है वेदास की, foreign language, grammar, Ayurveda, astrology, medical education, agriculture etcetera, यहाँ पर इन सभी के बारे में Education वहाँ मिलती है। पीपल जो स्टडी करते हैं यहाँ पर, जो जिन्होंने यहाँ पर स्टडी की है, जैसे कि पनानी, चाणक्य, जीवक एटसेट्रा इसी यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं। यहाँ पर एडमिशन से पहले एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, उसके बाद ये एडमिशन मिलता है। इसके बाद करते हैं वल्लभी यूनिवर्सिटी। ये जो यूनिवर्सिटी है ये नालंदा यूनिवर्सिटी के जैसी ही है, जो कि काठियावाड़ गुजरात में लोकेटेड है। ये situated in the present Bhavnagar, अब ये आज के टाइम पर भावनगर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। मैत्रका डायनेस्टी रूल्ड गुजरात। अब देखो मैत्रिका डायनेस्टी ने गुजरात को फिफ्थ से लेकर एट्थ सेंचुरी तक इन्होंने रूल किया इस डायनेस्टी ने। दिस यूनिवर्सिटी को एस्टैब्लिश इन 470 एडी में इस यूनिवर्सिटी को एस्टैब्लिश किया गया कमांडर भट्टारका के द्वारा, जो कि किस डायनेस्टी का था, जो कि मैत्रिका डायनेस्टी से ही था। इन्होंने इस यूनिवर्सिटी को इस्टेब्लिश करवाया। जो चाइनीज़ ट्रैवलर थे ह्यूइंग सैंग और आई सिंह हैव डिस्क्राइब्ड, उन्होंने भी इस एजुकेशनल सेंटर को बहुत ही अच्छे से डिटेल में उन्होंने अपने वर्क्स में इसको एक्सप्लेन किया, इनके बारे में इन्होंने बताया है। अब I Tsing also lived here for three three years तक आई सिंह भी यहाँ पर रहते हैं। अकॉर्डिंग टू हिंग सेंग के द्वारा ये जो यूनिवर्सिटी है फेमस है, नालंदा यूनिवर्सिटी के जैसे ही बहुत फेमस है। वल्लभी ने बहुत सारे स्कॉलर्स को बहुत जो कि बहुत दूसरी दूसरी कंट्री से थे उनको अट्रैक्ट किया एंड पीपल जो स्टडी करते हैं यहाँ पर वो उनको रिस्पेक्ट मिलती है ऑल ओवर कंट्री। अब बहुत सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ाए जाते हैं इस यूनिवर्सिटी में, specially law, economics, mathematics, literature. एक नंबर ऑफ मोनेस्ट्रीज, मठ भी यहाँ पर बिल्ड करवाए गए हैं। ये there was also the capital of Maitris, जो मैत्री डायनेस्टी है उनकी कैपिटल भी यहीं पर थी, जो कि इस यूनिवर्सिटी के बिल्कुल आसपास थी। ये कंटिन्यू टिल 775 एडी तक कंटिन्यूड रहा और बाद में जो है अरब्स ने यहाँ पर इन्वेड किया, आक्रमण की वजह से इस यूनिवर्सिटी का डाउनफॉल हो गया। अब करेंगे विक्रमशिला यूनिवर्सिटी के बारे में। ये लोकेटेड है Bhagalpur district present day Bihar में। इट वॉज एस्टैब्लिश बाय, ये पाला डायनेस्टी का जो रूलर है धर्मपाल ने इसको इस्टेब्लिश करवाया। ही ऑल्सो इस्टेब्लिश बहुत सारे बुद्धिस्ट टेम्पल्स, विहार्स को भी धर्मपाल जो कि पाला डायनेस्टी से उन्होंने इस्टेब्लिश करवाया। दे वो study and teachings work in them, दोनों स्टडी भी और टीचिंग वर्क भी थे यहाँ पर।
ये यूनिवर्सिटी गेन इंटरनेशनल, इनको इंटरनेशनल फेम गौरव भी मिला हुआ है, क्योंकि स्पेशल एरियाज थे यहाँ पर, कुछ एक ऐसी चीज़ें थी जो और यूनिवर्सिटीज़ में नहीं पढ़ाई जाती थी। जो पीपल थे तिब्बत के, यहाँ पर एक बहुत लार्ज नंबर्स जो है यहाँ पर पढ़ाई करने के लिए यहाँ पर इस यूनिवर्सिटी में आते हैं और वापस अपनी कंट्री जाते हैं तो उनको हाई पोजीशंस उनको अपॉइंट किया जाता है, बड़ी बड़ी पोजीशंस उनको दी जाती है। At the request of king of China की, की जो चाइना के किंग थे उनकी रिक्वेस्ट पर एक स्कॉलर जिसका नाम था दीपंकर श्री ज्ञान, उनको भेजा गया चाइना, यहाँ से चाइना भेजा गया उनको। The administration of this the university was managed by Mahat. अब देखो जो शासन था इस यूनिवर्सिटी का उसको मैनेज कौन करता था, उसको संभालता कौन था? सो महत्सवर who was its vice, जो इसका वाइस चांसलर था वो इस यूनिवर्सिटी को संभालता था। Teacher follow the principle of simple living and high thinking के प्रिंसिपल को ही वो फॉलो करते हैं यहाँ के टीचर्स। स्पेशल स्टडीज़ यहाँ पर ग्रामर में, फिलोसफी, रिचुअल्स एटसेट्रा में स्पेशल जो है स्टडी करवाई जाती है। बाद में जो स्टडी है तंत्र मंत्र की यहाँ स्टार्टेड हो गई, जिसकी वजह से इस यूनिवर्सिटी का डिक्लाइन हो गया। अब इसके बाद है कंचीपुरा यूनिवर्सिटी। ये जो यूनिवर्सिटी है लोकेटेड है कंचीपुरम पुरम में। कांची एक फेमस सिटी है, education सेंटर है और कैपिटल है Pallava rule, rulers of South India. South India के जो पल्लव रूलर्स थे उसकी कैपिट उनकी कैपिटल है कांची, जहाँ पर ये यूनिवर्सिटी सिचुएटेड है। अब यहाँ पर हिंदू और बुद्धिस्ट रिलीजियस सिखाए जाते हैं डिफरेंट सेंटर्स। इसके साथ साथ जो स्टडी होती है, जो टीचिंग्स होती है रिलीजन की, लॉजिक की, जुरिस्प्रूडेंस मतलब न्यायशास्त्र, न्यायशास्त्र मतलब जुडिशरी, न्यायपालिका जो होती है वो, एंड ग्रामर लिटरेचर सिखाई जाती है। वत्सयन जो फेमस राइटर है न्याय भाष्य, वो अ टीचर इन कांची में वो एक टीचर थे। दिग्नाग ने भी यहाँ से education को रिसीव किया है इस प्लेस से। मयूर वर्मा जो कि फिफ्थ सेंचुरी रूलर थे कदम्बा डायनेस्टी के, यहीं पढ़े थे वो भी। और जो चाइनीज ट्रैवलर है ह्यूंग सेंग, वो ट्रैवल करते हैं कांची में, एक लॉन्ग टाइम तक यहाँ रहते हैं। उनके अकॉर्डिंग कांची जो है एक सेंटर है Vaishnava Jain and Mahayana school of Buddhist text sects का वो एक सेंटर है। अब इसके बाद हमने Education तो पढ़ लिया, Education in Ancient India. अब इसके बाद हम लिटरेचर पढ़ेंगे। Literature in Ancient India में जहाँ साहित्य क्या था, देखो Ancient India में literature Hindu, Buddhist, Jain text literature को कंपोज लिखी जाती थी। देखो जैन टेक्स्ट या जैन लिटरेचर, बुद्धिस्ट लिटरेचर और हिंदू लिटरेचर लिखी जाती थी Ancient Indian literature में। Apart from this secular literature, secular literature मतलब सभी धर्म के जो लोग हैं वो भी यहाँ पर लिखी जाती थी, लिटरेचर लिखी जाती थी उनके द्वारा भी लार्ज क्वांटिटीज़ में। तो हिंदू लिटरेचर्स देखो कौन कौन सी हिंदू लिटरेचर्स, वेदास, ब्राह्मण टेक्स्ट, अरण्यक, उपनिषद, धर्म, धर्मसूत्रा, स्मृति, रामायण, महाभारत, एटीन पुराण एटसेट्रा, ये सारी की सारी हिंदू लिटरेचर्स हैं। एंड त्रिपिटक, दीप, दीपवंश, महावंश, बुद्ध चरिता, जताका स्टोरीज, ये सारी बुद्धिस्ट लिटरेचर है। जैन लिटरेचर है दस अंग, दस उपंग, प्राकरण ग्रंथ, पद्मा पुराण एटसेट्रा है। देर आर वर्क्स, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे वर्क्स हैं जो कौटिल्य, विशाख दत्त, कालिदास, शूद्राका, दंडी, विष्णु शर्मा, पनिनी, पतंजलि, भरत मुनि, बन हंस, हर्षवर्धन द्वारा लिखे गए हैं। सो जो ये क्वेश्चन है, ये जो लिटरेचर इन Ancient India है, ये जो है पीछे क्वेश्चंस में भी आया हुआ है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब हम आर्ट के बारे में पढ़ेंगे। आर्ट इन Ancient India में आर्ट कैसा था, कला। आर्ट का मतलब क्या है? एक मनुष्य का निर्माण जो उसकी लाइफ के अंदर जो खुशियाँ लेकर आते हैं उसको ही आर्ट बोला है। मतलब कि एक मनुष्य का जो क्रिएशन होती है, निर्माण होता है, जो उसको खुशियाँ देता है, जो उसको प्लेजर देता है उसकी लाइफ के अंदर, उसको आर्ट बोला गया है। इंडियन आर्ट एक दर्शन है, जो वर्ड है कला, वो मेंशन की गई है ऋग्वेदा के अंदर, और भरत मुनि ने इसको अपना निबंध नाट्य शास्त्र में भी डिस्क्राइब किया है इसको, जो फर्स्ट सेंचुरी में। तो रियल मीनिंग आर्ट का होता है प्रेरित करना, इंस्पायर करना, किसी को प्रेरित करना। ब्यूटीफुल, स्वीट, सॉफ्ट, प्लीजिंग जो क्राफ्टमैनशिप है, इसी को आर्ट बोलते हैं। क्राफ्टमैनशिप मतलब शिल्प कौशल जो है, इसी को आर्ट बोला गया है। अब टाइप ऑफ आर्ट पढ़ते हैं हम। सबसे पहले आर्किटेक्चर। ये आर्ट डील करता है बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, किलाबंदी के लिए, टेम्पल, स्टूपास वगैरह बनाने के लिए। स्कल्पचर्स होती है मूर्तियाँ वगैरह बनाना, तो ये स्कल्पचर जो है बनाई जाती है स्टोन मेटल से। पेंटिंग जो है, this painting on the walls के ऊपर पेंटिंग बनाई जाती है, सीलिंग्स एंड भोजपत्रा पेपर्स के ऊपर। पोट्री आर्ट जो है अर्दन पॉट के ऊपर बनाई जाती है। करेंसी आर्ट जो है ये stamps print on the coins, coins के ऊपर जो स्टैम्प्स होती है ना प्रिंट किया जाता है, उसको इंक्लूड करता है। स्टोन आर्ट होता है जो मूर्ति बनती है स्टोन से। मेटल आर्ट्स होता है ये इंक्लूड करती है जो मूर्तियाँ ब्रॉन्ज, कॉपर्स एंड ब्रास से बनती है। आइवरी आर्ट होती है ये इंक्लूड करती है कलाकृतियाँ जो कि आइवरी से बनती है, हाथी के दांत से बनती है। क्ले आर्ट देखो, ये इंक्लूड करती है टॉयज, फिगर्स जो कि क्ले से बनी होती है। अब एंग्रेव्ड आर्ट और भस्करिया आर्ट, ये इस आर्ट में motifs are carved on plate of stone, rock, metal और वुड। सो इसमें क्या होती है, प्लेट के ऊपर ही स्टोन, रॉक, मेटल, वुड को कार्व किया जाता है, जड़ा जाता है। फाइन आर्ट्स देखो, फाइन आर्ट्स जो होती है वो एस्थेटिक होती है, सौंदर्य विषयक होती है, मतलब सुंदरता और कला से संबंधित होती है। आर्किटेक्चर्स, मूर्तियाँ वगैरह बनाना, पेंटिंग्स, म्यूजिक एंड पोइट्री जो है इसकी फाइन आर्ट्स के अंदर कंसीडर होती है।
अब हम पढ़ते हैं sources of study of art. Art के सोर्सेज क्या है स्टडी के? इंस्क्रिप्शंस, हिस्टोरिकल टेक्स्ट, जो एंशिएंट रून्स हैं, मतलब जो पुराने समय की जो चीज़ें वो ख़त्म हो चुकी उनसे, सील्स, मोहरे and coins, traveller accounts, autobiographies जो कि किंग्स के द्वारा लिखी गई है, ये ओनली सोर्स है आर्ट को जानने के लिए कि ऐसे कौन से सोर्सेज हैं जिनसे हम आर्ट की स्टडी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनसे हम आर्ट के बारे में जान सकते हैं। It is through them that the characteristics of this art are revealed, और इन्हीं की वजह से, इन्हीं की हेल्प से जो है आर्ट को रिवील किया गया है, पता किया गया है। इंस्क्रिप्शंस होते हैं जो राइटिंग्स एनग्रेव्ड ऑन स्टोन्स के ऊपर लिखी गई है वो। रुइन्स होते हैं जो बनी बनाई जो बिल्डिंग्स है वो गिर जाती है तो उन बिल्डिंग से पता चलता है। ट्रैवलर्स अकाउंट होता है जो detailed right written by travellers, जो ट्रैवलर्स ने जो अपने जैसे ट्रैवलर जैसे ह्यूइंग सैंग आए थे इंडिया के अंदर यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वो एक ट्रैवलर ही तो थे, उन्होंने आकर यहाँ पर फिर वो अपनी कंट्री में जाकर लिखते हैं उनको अपनी जो उन्होंने ट्रैवलिंग की है, तो यही तो था traveller account. Pre historical art देखो, इन द स्टोन एज के अंदर मैन जो होते हैं वो गुफाओं में रहते हैं जो कि प्राकृतिक ने बनाई है उनमें रहते हैं। ये क्या करते हैं, ये वेपन्स बनाते हैं स्टोन से, वुड से और एनिमल्स की हड्डियों से। अब art of Saraswati Sindhu civilisation की आर्ट के बारे में पढ़ेंगे। पीपल जो थे इस सिविलाइजेशन के वो ब्लैक और रेड कलर की पोट्री को बनाने में एक्सपर्ट थे। इसके अलावा जो मूर्तियां हैं, goddess, pictures of plant, animals, birds, fish, reindeer वर जो है बनाई जाती है। बड़े बड़े bathrooms, grain stores, pottery, toys and seals, मोहरे जो है have found in this civilisation में पाए गए हैं। अब हम करते हैं आर्ट ऑफ अजंता। अजंता की जो आर्ट है वो अजंता जो है बिलीव किया जाता है सबसे ज़्यादा बड़ी great thirty of the Buddhist period, मतलब कि ये सबसे ज़्यादा जो है बड़ी ग्रेट विरासत की मानी जाती है ये बुद्धिस्ट पीरियड की, जो कि बेस्ड है इवेंट्स ऑफ महात्मा बुद्ध की इवेंट्स की लाइफ की इवेंट्स के ऊपर बेस्ड है एंड जताका टेल्स के ऊपर बेस्ड है। अब थर्टी केव्स जो टेम्पल्स है अजंता केव्स की वो खुदाई की गई है in out of the hills. जो वहाँ पर हिल्स है ना, हिल्स के बाहर तीस ऐसी गुफा, ऐसे टेम्पल्स है जो वहाँ पर बनवाए गए हैं। जो केव्स है परफेक्ट मिश्रण है वो स्कल्पचर, आर्किटेक्चरिंग एंड पेंटिंग्स का। जो वो गुफाएं हैं ना वो एक बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट एमलगमेशन है किस चीज़ का, मूर्तियों का, आर्किटेक्चर का और पेंटिंग्स का। इसके बाद करते हैं बाघ केव्स के बारे में। बाघ केव्स में क्या है, जो इंडियन पेंटिंग ट्रेडिशंस जो है वो ट्रेस की जा सकती है Ajanta in the art of tiger. तो जो बाघ केव्स है ना वो जो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो इंडियन पेंटिंग ट्रेडिशन है कैन बी ट्रेस्ड बैक, वो अजंता, जहाँ पर अजंता केव्स के बारे में बताया गया ना वहीं से इनको ट्रेस किया गया है। तो जो Bagh caves are the one of the best example है, गुप्त पीरियड का एग्जाम्पल है ये। और जो शेप है इस पेंटिंग के style is that of Ajanta की तरह ही इसकी शेप है बाघ केव्स की। Total number of Bagh caves जो है वहाँ पर नाइन है, सिर्फ नाइन है। और Which are all Vihar caves, जो कि सारी की सारी विहार केव्स है। अब गुप्त एरा के बारे में, आर्ट के बारे में पढ़ेंगे, गुप्त आर्ट के बारे में। गुप्त पीरियड जो एक पीरियड है रिलीजियस टॉलरेंस का, कृष्ण एंड बालराम जो थे वर्शिप, इनकी पूजा की जाती थी। जो elegant marking of Hindu Hindu gods and goddess took place only in the Gupta period में ही उनका प्लेस था। कंसिडरिंग कृष्ण एज एन, अब कृष्ण को ही एक विष्णु का अवतार मानकर ही उनकी विष्णु की मूर्तियाँ जो बनाई जाती है वहाँ पर, लार्ज टेम्पल्स एंड जो है इस पीरियड में बनवाए जाते हैं। जैन केव्स देखो, जो केव्स हैं ये बनवाई गई हैं at the end of Ellora cave chain की एंड पर। जो मूर्तियां है परश्वर पार्श्वनाथ की एंड महावीर तीर्थंकर की, वो जो है वॉल्स ऑफ इन केव्स की जो दीवार है इनके ऊपर बनाई गई है। इनके अलावा जो डिज़ाइन है बाहुबली गोमेत गोमेतेश्वर इज ऑल्सो पॉपुलर है। अब इसके बाद है नटराज का स्टैचू के बारे में। ये जो क्वेश्चन है ये पीछे ये मतलब ये जो है ना, ये पीछे क्वेश्चंस में आया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। नटराज स्टैचू देखो, जो नटराज स्टैचू है formed in Korum in Chengalpattu district के अंदर इसको फॉर्म किया गया है, जो कि साउथ इंडिया चोला डायनेस्टी के बारे में आ, मतलब उस टाइम का है ये नटराज स्टैचू। ये जो स्टैचू है ये प्रिजर्व किया गया है मद्रास की स्टेट म्यूजियम में, और एक स्टैचू नटराज जी का जो कि कॉपर से बनाया गया है वो बोस्टन म्यूजियम म्यूजियम यूएसए में भी प्रिजर्व किया गया है, सुरक्षित रखा गया है। इसके बाद है इलोरा केव्स। इलोरा केव्स जो है वो औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र में लोकेटेड है। वर्ल्ड की famous Kailash temple Ellora was built during the period of Rashtrakuta ruler Krishna first. जो राष्ट्रकूटा रूलर था, डायनेस्टी का जो रूलर था जिसका नाम था कृष्ण फर्स्ट, उसके टाइम पर बनाई गई थी कैलाश टेम्पल ऑफ एलोरा के अंदर, जो कैलाश टेम्पल है वो दिस टेम्पल को बनवाया गया था माउंटेन्स के बीच से, और there was a rows of huge elephants की भी बहुत ज़्यादा एक रो है वहाँ पर on the banks of east temples की बैंक पर। आर्किटेक्ट देखो, ये art was called architecture of mixture of logic, intelligence, science का एक मिश्रण मिश्रण माना गया है। इस इन द एंशिएंट आर्ट में जो लोकेशन एंड डायरेक्शन होती है इन बिल्डिंग्स की वो अंडरस्टूड होती है, वो समझ सकते हैं उन डायरेक्शंस के बारे में। जो बिल्डिंग्स होती है उनको कंस्ट्रक्ट किया जाता है नेचर की कॉन्ट्रैक्ट नेचर के सहयोग के साथ, और जो ये आर्ट होती है ये पीक पर थी मॉडर्न एरा में। सो जो चैप्टर फिफ्थ जो कि क्लास सेवेंथ का है ये जो है कंप्लीट होता है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.